अब तक आप लोगों ने ये सवाल पूछा है कि आदिल क्या राखी को मारा करता था ठीक है हर एक के जहन में दिमाग में था अब मैं आपके सामने आप लोगों के मीडिया के समख्ष एक ऐसा फोटोग्राफ रखने वाला हूं और एक मेडिकन रिपोर्ट रखने वाला हूं हिंदुस्तान ही नहीं पूरे राखी के चाहने वालों पर और आदिल के लोगों पर भी कि राखी को किस बुरी तरह से आदिल मारा करता था मैं कुछ वीडियो फोटो आपके सामने पेश करूँगा आप लोगो उस अनुरोद है कि देखिए देखिए ये फोटो है आप लोगों को पता चलेगा कि कितनी बुरी तरह एक महिला के साथ आदिल पेश आता था ये कोई नॉर्मल आदमी नहीं आता ये कोई अब नॉर्मली आदमी आता है जब मैंने फोटो देखी तो मैं तो हैरान हो गया भाई कि चलिए यह देखिए पहली फोटो उसके हाथ के चोटकी अब यह तो यह तो शुरूआत है यह शुरूआत है यह बहुत मामूली दिख रहा होगा कि हाथ में चोट लगना तो चलो मामूली बात है चलिए आपको दिखाता हूं अब मैं आपको यह फोटो दिखाता हूं चलिए यह देखिए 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 अराम से देख लीजिए कोई जल्दी नहीं जो कुछ घुब है कि यह जो आपको चोड के निशान दिख रहे हैं इसके बाद तुरंत और तब कौन सी रात की बात है जब करकी सावन का ममी ममेकी देख सघ्थ हुए थी ये तब की बात है और की सावन इसी राठ को इसने मारा और बाद में राखी को हमारे जो भाई हैं राकेश भाई इन्होंने मेडिकल के लिए बेजा क्योंकि और भी चीज़े देखनी थी यहां पे राकी का मेडिकल रिपोर्ट भी मैं आपके सामने रखूंगा जहां पे साफ तौर पर उपर के अस्पताल के डॉक्ट लड़की को उनके मुँ में यह तमाचा मारना चाहूंगा मैं कि क्या वो अपनी माँ बहनों से इस तरह की तकलीफे सहन करने को कहेंगे कि क्या कोई उनकी मां को बहन को या बीवी को इस तरह से मार के जाएगा तो उसको ड्रामा कुईन बोला जाएगा बहुत रिप्लाई बहुत चीज़े आ रही थी कि और यह ड्रामा कुईन है यह तो कोई सच्चाई नहीं है यह सच्चाई यह ते लोग फोन कर रहे हैं अरे राकी सावन तो ड्रामा कुईन है वाईद बाई यह आप कहाँ मुझे जल्ए इससके बाई है कि सी के वी साथ ऐसा होगा तो हम सबस्क्राइबोर्स चाहिए धा shaken है सब्सक्राइब्स डादिन नहीं है यह कोपाध्या के दॉकुर्स कूपार आसपरल्रेयल के डॉक्तय के डzięki दिखाऊ मॅग क्या मुदि फोटों हम्मीडिया सांब नहीं है यह तक छोट लगा है नहीं लाना चाहते थे लेकिन आज परिस्तिती कुछ ऐसी है कि हमको लाना पड़ा राखी ने कहा कि यह फोटो अब बहुत जरूरी होगी है कि मीडिया के सामने लाया जाए और हकीकत पे एक महौर लगाई जाए कि लोगों को लगरा था कि राकी मजा कर रही है राकी सिर्फ यह आप देख सकते हैं सिर्फ मा के लिए चुप बैठी वो अपना घर समाने के लिए चुप बैठी वो अब यह लोगों का मूँ चुप हो जाएगा यह देख कर कि जो कह रहे थे कि निराखी तो सिर्फ ड्रामा कर रही है उसके साथ कोई मार पीट नहीं होती थी यह डॉक्टर के रिपोर्ट है कि अब यह आप लोग तह कीजिए कि यह सब होने के बाद राखी ने जो किया वो सही किया या गलत किया मेरा एक क्वेशन बुचिए है कि आप कह रहे हैं जिसी मा का दिखान को यह देखिए उस दिन आदिल ने मारा था और जिस तरीके के निशान पेस पर है और बोडी पर ह ने जब राखी अपने मॉम के लिए जब गई थी तब ऐसे कोई निशान उनके फेसे लेगर पे नहीं ठीके थे राखी ने पूरा कोशिश की ती चुपाने की कि वह घर समालना चारे तो मां के शोक में थी वह मां के प्रॉलम में थी वह अपना अपना दुखरा बताए या अपनी मां का दुखरा देखे फिर भी उसने घर सबाने कोशिश की लेकिन जब हम घर पे गए तब पता चला फूट-फूट के रोई वह हो कि मामा ये तो कुछ भी ने ये देखो मेरे साथ बाइक बताओ मुझे भी नहीं पता था राकेश चीज फ्यूनरल में जब हम थे ह हमें भी नहीं पता था कि उसके साथ ये हुआ है लेकिन जब रात को ये सब चीज का खुलासा हुआ तो कोई भी नहीं सहेगा अब आप लोग कीजिए आप मीडिया है संविधान का चौता स्थम है अब आप लोग बताईए कि सच है या जूट है यह आप लोग को पहुचा जिस सरस से उसने दिस एटम टू मडर और आज भी जो मारने कोशिच की यह भी बताया कि जब वो नमाज बटे थे उसके पर पूरा शिशा गिराए दिया था एक मारने की कोशिच थी कि अगर वो नहीं तो फिर उस सारी प्रॉपर्टी मेरी और फिर मेरी यह रायाशी मेरा एक सवाल आप दोनों से रहेगा कि आपने जैसे अभी कहा कि राखी दुख में थी तो जब उनकी मा का देहान थो उसके बाद हम लोगों ने उनका इंटर्वी किया तो वह आदिल को क्यों मना रही थी कि आदिल चले आओ वापस चले आओ आप अपना घर बचाने की को आप मुझे बताइए राखी की शादी को गए तकरीबर folder चुप आठ महीने की कहई रखा किसके पेशने तक अब पेशने के साथ मेना चुपा सकती थी तो आगे और चुपा सकती थी यह सब character bundle यह सब सरू जब बिग बॉस में थी महाराथी में उसके बाद जब आदिल ने यहां पर दूसी ओरतों के साथ घूमना शुरू किया फोटोग्राफ जब राकी को भेजे गया तब इस चीज का खुलासा हुआ हम बुलाते रहें और आदिल को फोन करते रहें कि राकी तो बिग बॉस में है आदिल तुम आओ जरा देखो मा को लेकिन वो बोता रहा कि मेरे पास थोड़ी सी प्रॉब्लम है मैं को बैंगर पुलीस धुन रही है मुंबई पुलीस धुन रही है और मैं अंडर ग्राउंड ह तो आप लोग एंडल कर लो इतना ही नहीं जब राकी ने शादी की फोटोग्राफ और अपना निकानामा मीडिया की समक्ष पेश किया तब आदिल से मैंने खुद बात की कि आदिल तुमारी शादी हो गई है कुबूल क्यों नहीं कर रहा हो तो उसने क्या कहा मुझसे साथ कि यह उसका टाइम बाइंग कर चीज है कल मीडिया में कितने लोगों ने उससे भी बातचीत की होगी मैं दो दिन में खुलासा करेगा ना मैं चार दिन में क्वलासा करेगा ना ऐसा नहीं होता जब शाधी की तो तुमको कोई रिवाल्वर रखे है दबाव मिलाके तो तो जब मीडिया ने उस पर प्रेशर बनाया तब जाकि राखि आदिल ने तीन दिन के बाद एक्सेप्ट किया कि जी हां साभ ने शादी की तो आप समझी उस इंसान की मानसिक्स क्या इस्तिती क्या है किस तरह का सोच है उस आदमी का उसी सब का बदला लेकर उसको मारा है इस दर में चोरी उसके बाद और्नमेंट्स की चोरी उसके बाद फिर से मार पिट आज फिर मारने आया था कितना सेहन करेंगी वो एक नारी है वो भी एक बहने किसी की बेटी है अगर आपकी होती तो आप बोलते हैं कि ड्राबा कोई ने तो उसकी प्रॉल्म है कि वो स्टार है वो एक्टरस है धन्यवाद धन्यवाद